Hello everyone, how are you all? I hope you all are safe at your place. Welcome to the channel physicsjunctionbytkkhural, जहां पर आपको फिजिक्स के टॉपिक्स बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से कराए जाते हैं और साथ ही आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं ताकि आपको टॉपिक से रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम ना रहे। हमारा जो आज का टॉपिक होगा वो होगा CHANGE OF STATE। इससे पहले दो छोटी छोटी डेफिनेशंस थी। फर्स्ट थी हमारे पास हीट कैपेसिटी या फिर थर्मल कैपेसिटी और सेकंड थी वाटर इक्विवेलेंट। वो इजी है, वो इससे पहले जो मैंने हीट कैपेसिटी करवाई है आपको, अगर आप वो पढ़ लेते हैं अच्छी तरह से तो आपको इसको अंडरस्टैंड करने में कुछ भी आ, मुश्किल नहीं होगी कि सेम डेफिनेशंस ही हैं, इसीलिए मैं वो नहीं करवा रही हूँ। आज का जो टॉपिक होगा जो मैं करवाऊंगी CHANGE OF STATE, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपको आ, इसके बारे में काफ़ी नॉलेज होगी भी बहुत सारे बच्चों को, तो आपको बहुत अच्छा लगने वाला है आज का टॉपिक। सो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने क्या बात की है, CHANGE OF STATE। सबसे पहले हमारे पास जो स्टेट्स है हमें वो पता होनी चाहिए, ठीक है। हमारे पास जो मैटर है, मैटर की हमारे पास तीन स्टेट्स एग्जिस्ट करती हैं। एक होती है सॉलिड, सेकंड होती है लिक्विड और थर्ड होती है गैस। ये तीन स्टेट्स होती हैं हमारे पास मैटर की। इन तीनों स्टेट्स को अब हमने क्या करना है, चेंज करना है। इसको हम चेंज कैसे कर सकते हैं, कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको टेम्परेचर प्रोवाइड करके हीट दे के करते हैं किसी भी मैटर की। ये जो CHANGE OF STATE होगा हमारे पास, ये हमारे पास दो तरह से हो सकता है। एक होता है, फर्स्ट वाले में हम बात करेंगे सॉलिड टू लिक्विड या फिर लिक्विड टू सॉलिड। सेकेंड होती है हमारे पास लिक्विड टू गैस या फिर गैस टू लिक्विड। सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास कोई भी सब्सटेंस है, उसकी हमने स्टेट को चेंज करना है। जब हम उसकी स्टेट को चेंज करेंगे हमें क्या करनी पड़ेगी, हीट का एक्सचेंज करना पड़ेगा। ये जो एक्सचेंज होगा हीट का वो सब्सटेंस के साथ तो होगा ही होगा, लेकिन जो सराउंडिंग्स होगी उसके आसपास जो भी प्रेजेंट होगा एटमॉस्फेयर में उसके साथ भी हीट का एक्सचेंज होता है। उसके बाद हमारे पास एक एक्सपेरिमेंट है जिसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं, सॉलिड टू लिक्विड हम दिखा रहे हैं हीट करके कि हम वो परफॉर्म कैसे करते हैं और हमारे पास उस जो एक्सपेरिमेंट है उसको जब हम परफॉर्म करते हैं हमें क्या-क्या कुछ ऑब्जर्व करने के लिए मिलता है। हमने क्या किया, एक हमने आइस ली, आइस को हमने क्या किया, एक बीकर के अंदर रख दिया। जब हमने उसको बीकर के अंदर डाला, हमने क्या कर लेना है, उस आइस का टेम्परेचर नोट करना है। ऑब्वियसली उसका टेम्परेचर क्या होगा, जीरो डिग्री सी। उसके बाद हमने क्या करना है, उस बीकर को जिसके अंदर आइस को हमने रखा है उसे हम हीट करना स्टार्ट करेंगे। जैसे ही हम इसको हीट, हीट करना स्टार्ट करेंगे वैसे ही क्या होगा कि जो आइस है वो थोड़ी थोड़ी मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। बट हमने क्या करना है, उस आइस और वाटर को कंटिन्यूअसली स्टर करते रहना है, हिलाते रहना है और हर एक मिनट के बाद हमने टेम्परेचर को नोट करना है कि टेम्परेचर में कितना चेंज।
उसके बाद हमने क्या किया, हमने उस आइस को, उस बीकर को तब तक हीट करना है जब तक कि हमारी पूरी की पूरी आइस जो है वो लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हो जाती। जब हमारी आइस जो है वो पूरी तरह से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी तब वो हमारा पानी होगा जो लिक्विड होगा वो क्या करेगा, बॉयल करना स्टार्ट कर देगा। उसके बाद क्या होगा, हमने यहाँ पे क्या किया, वो जो चेंज आया था हमारे पास आइस टू लिक्विड या फिर जो हमारे पास बॉयल होना स्टार्ट हुआ, मतलब वेपर्स बने हैं, गैस बन रही है वहाँ पे, वो जो चेंज आया है उसे हमने क्या किया, क्योंकि हमने टेम्परेचर नोट किया है और हमने टाइम के अकॉर्डिंगली सॉरी एक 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 मिनट के टाइम इंटरवल के बाद हमने टेम्परेचर को नोट किया है। तो हमने जो ये ग्राफ प्लॉट किया, हमें क्या कर्व मिला, O A B C T. हमें ये कर्व मिला है जब हमने ऑब्जर्व किया टेम्परेचर विद टाइम। उसके बाद हमारे पास जब हमने ग्राफ प्लॉट किया हीट के बीच में जो एक्सचेंज हुआ था हीट का वो टेम्परेचर के साथ, तब हमें ये मिला था। इसके अंदर जो फेजेस आए थे हम इन फेजेस को स्टडी करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ, यहाँ पे आपको इस ग्राफ में दिखाई दे रहा होगा ओ ए, जब हम कर्व की बात कर रहे हैं यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह का चेंज हमें दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूअसली हीट सप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पे जो हीट सप्लाई हो रही है वो किस लिए हो रही है, सॉलिड जो हमारे पास आइस है उसकी जो स्टेट है उसको चेंज करने के लिए यहाँ पे हीट सप्लाई हो रही है, इसीलिए यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि इस प्रोसेस में क्या हो रहा है कि हम हीट दे रहे हैं, हीट सप्लाई हमारी रुकी नहीं है, हीट हम दे रहे हैं, लेकिन आइस वैसे की वैसे ही है, उसमें चेंज नहीं आया है। क्यों नहीं चेंज आया है? क्योंकि उसकी स्टेट चेंज हो रही है, मीन्स वो धीरे धीरे मेल्ट करना स्टार्ट करेगी, एक स्टेट से एकदम से दूसरी स्टेट में चेंज नहीं हो सकते। वो जो आइस है वो धीरे धीरे क्या करेगी, मेल्ट होना स्टार्ट होगी। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, स्टेट चेंज हो रही है सॉलिड टू लिक्विड, ठीक है। सॉलिड टू लिक्विड हमारे पास स्टेट चेंज हो रही है, इसे हम बोलेंगे MELTING POINT, ठीक है, इसे हम बोलेंगे MELTING POINT। अगर हम लिक्विड टू सॉलिड की बात करें, लिक्विड से सॉलिड की बात करें तो उसे हम बोलेंगे फ्यूजन। इस अगर हम सॉलिड टू लिक्विड बात करते हैं तो हमारे पास क्या होता है, MELTING POINT आता है, क्योंकि हमारे पास आइस जो है वो मेल्ट हो रही है, मेल्ट हो रही है, लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है, मीन्स वो क्या होगा, उसका MELTING POINT होगा जब सॉलिड टू लिक्विड जाएगी। लेकिन अगर हम लिक्विड टू सॉलिड बात करें तो उसे हम क्या बोलेंगे, फ्यूजन बोलेंगे। उसके बाद अब हमने क्या किया, ये जो एक्सपेरिमेंट हमने किया था इसमें हमने क्या नोट किया है, जो हमने टेम्परेचर नोट किया आइस और वाटर का वो क्या है, कांस्टेंट है, मतलब जीरो डिग्रीज पे है। वो तब तक कांस्टेंट रहेगा जब तक कि हमारी पूरी की पूरी आइस जो है वो लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हो जाती। जब हमारे पास आइस लिक्विड में पूरी तरह से कन्वर्ट हो जाएगी तब उसका टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होना स्टार्ट होगा। उससे पहले क्या होगा, जब हमारी आइस पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुई है, हमारे पास जो टेम्परेचर है वो हमें जीरो डिग्रीज पे ही मिलेगा। इसका मतलब ये है कि सॉलिड और जो लिक्विड स्टेट है सब्सटेंस की वो को एग्जिस्ट करते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम में, ठीक है। वो दोनों की दोनों जो स्टेट्स हैं सॉलिड और लिक्विड वो क्या करती हैं, को एग्जिस्ट। को एग्जिस्ट मतलब एक साथ एग्जिस्ट करती हैं एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर, ठीक है, आई होप यू अंडरस्टैंड कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। जब उसकी स्टेट चेंज होती है सॉलिड टू लिक्विड, तो दोनों की दोनों स्टेट्स क्या करती हैं, सॉलिड और लिक्विड को एग्जिस्ट करती हैं। क्यों को एग्जिस्ट करती हैं? क्योंकि उनका जो टेम्परेचर है वो ज़ीरो डिग्रीज ही रहेगा जब तक हमारी आइस जो है वो पूरी तरह से मेल्ट नहीं हो जाती है। उसके बाद हमारे पास जो स्टेट होगी, जो हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास लिक्विड बन चुका है पूरा का पूरा सॉलिड। उसके बाद हम टेम्परेचर दे रहे हैं, वो क्या होगा, इंक्रीज होगा उसका टेम्परेचर, मीन्स वो बॉयल करना स्टार्ट करेगा। जब वो बॉयल होगा तो क्या बनेंगे हमारे पास, वेपर्स बनेंगे। यही जो प्रोसेस होता है लिक्विड टू वेपर्स तक का, इसे हम बोलते हैं VAPORISATION. ठीक है, इसे हम बोलते हैं VAPORISATION। और यहाँ पे इस पोर्शन में इसको हमने ड्रॉ किया है, इस बीसी कर्व के थ्रू हमने यहाँ पे इसको दिखाया है। ये बीसी कर्व है, ये हमें बता रहा है कि जो पानी है और जो वेपर्स हैं वो कांस्टेंट है। कांस्टेंट है मतलब 100 डिग्री सी पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे क्या होगा, जो लिक्विड और वेपर स्टेट होगी सब्सटेंस की, वो दोनों के दोनों को एग्जिस्ट करेंगी थर्मल इक्विलिब्रियम में। ठीक है, जैसे हमने सॉलिड और लिक्विड के बारे में बात करा था, वैसे ही सेम क्या होगा, लिक्विड और वेपर्स के केस में होगा, क्योंकि दोनों का टेम्परेचर 100 डिग्री सी हो चुका है। वहाँ पे हमारे पास दोनों की दोनों स्टेट्स जो हैं वो को एग्जिस्ट करेंगी, एक साथ एग्जिस्ट करेंगी इन थर्मल इक्विलिब्रियम। और उसके बाद अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि ये जो पॉइंट होगा, जो टेम्परेचर हमारा यहाँ पे 100 डिग्री पे पहुंचा है, ये पॉइंट हम क्या बोलेंगे, इसको हम BOILING POINT बोलेंगे। और एक चीज़ और, जैसे जैसे हमारे पास BOILING POINT इंक्रीज होगा सब्सटेंस का, वैसे वैसे ही हमारे पास क्या होगा, प्रेशर भी इंक्रीज होगा। इसलिए हम बोलते हैं कि प्रेशर कुकर के अंदर खाना बनाना ज़्यादा ईजी होता है as compare to in the open container. इसी तरह से अगर हमारे पास BOILING POINT कम होगा, प्रेशर भी क्या होगा, कम होगा। और ये रीज़न है कि जब हम हिल स्टेशन पे जाते हैं वहाँ पे जो कुकिंग है वो डिफ़िकल्ट हो जाती है कंपैरेटिवली। और हमने एक चीज़ देखी है कि हमारे पास जो सारे के सारे सब्सटेंस होते हैं वो ज़रूरी नहीं है सॉलिड, लिक्विड और गैस तीन स्टेट्स हैं, इनमें से ही पास होते हैं। कुछ सब्सटेंस हमारे पास ऐसे होते हैं वो जो डायरेक्ट सॉलिड टू आप बोल सकते हो गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं, सॉलिड टू डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं without passing through liquid state. Liquid state में से पास होने की बजाय वो सीधा का सीधा क्या कर जाते हैं, सॉलिड से गैस स्टेट में पास कर जाते हैं। ये जो प्रोसेस होता है सॉलिड टू वेपर स्पेस में या फिर गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होने का, बिना लिक्विड स्टेट में से पास होने का, इसे हम बोलते हैं SUBLIMATION। ये क्या होता है हमारे पास, सबली, SUBLIMATION। SUBLIMATION क्या है हमारे पास, liquid to sorry solid to direct vapours. इस प्रोसेस को हम बोलते हैं SUBLIMATION। इसके एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड और आयोडीन। ये हमारे पास एग्जाम्पल हैं किसके, SUBLIMATION के। ये क्या होते हैं, लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट नहीं होते हैं, सीधा हमारे पास ये वेपर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये है हमारे पास कुछ जो CHANGE OF STATE हुआ है, मैंने आपके सामने वो डिस्कस किया। अब मैं बात कर लेती हूँ कि मेल्टिंग जो होती है आइस की, वो प्रेशर के साथ कैसे होती है।
एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट है जिसके थ्रू मैं आपके सामने जो मेल्टिंग है आइस में वो प्रेशर के साथ कैसे होती है वो एक्सप्लेन करने वाली हूँ। ये चेंज ऑफ स्टेट के अंदर ही है टॉपिक, अलग से नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हमारे पास दो हमने वुडन के ब्लॉक्स लिए हैं, उसके ऊपर हमने क्या रखा है, एक आइस का पूरा का पूरा स्लैब रखा है। आइस का हमने पूरा स्लैब रखा है इसके ऊपर, और हमने क्या किया, एक मेटेलिक वायर के थ्रू इसके ऊपर हमने एक वेट लगाया है दोनों साइड्स पे। ये मेटेलिक वायर है, इस मेटेलिक वायर के दोनों एंड्स के ऊपर हमने क्या किया, फाइव फाइव के जी का वेट लगाया है और हमने इसके सेंटर पे रख दिया। इस आइस स्लैब के सेंटर पे हमने इस वेट को रख दिया with the help of this metallic wire. हम क्या नोट करेंगे कि जहाँ पे हमारे पास हमारी वायर प्रेजेंट थी वहाँ पे जो आइस है वो मेल्ट हो गई है, सिर्फ उतने ही पोर्शन पे। वो क्यों मेल्ट हुई है, क्योंकि वहाँ पे क्या हुआ है, प्रेशर पड़ा था। प्रेशर उसके ऊपर, क्योंकि फाइव के जी यहाँ पे है, फाइव के जी यहाँ पे, इट मीन्स कि टेन के जी का वेट जो है इसके ऊपर हमने डाला। तो उससे क्या हुआ कि हमारे पास प्रेशर बढ़ा है, प्रेशर बढ़ा है, इट मीन्स कि जितने पोर्शन पे हमारे पास ये मेटेलिक वायर प्रेजेंट होगी वहाँ से हमारे पास जो आइस है वो क्या कर जाएगी, मेल्ट कर जाएगी। उसके बाद हमने क्या किया, इस मेटेलिक वायर को यहाँ से हटा दिया, मीन्स कि वेट भी इसके ऊपर से हट गया। उससे हमें क्या देखने को मिला कि जितने पोर्शन पे हमारे पास जो आइस मेल्ट हुई थी, जहाँ पे हमारे पास ये मेटेलिक वायर थी, वहाँ पे जो आइस है दोबारा से फ्रीज होना स्टार्ट हो गई है। जो वो वाटर था लिक्विड में कन्वर्ट, जो लिक्विड में कन्वर्ट हुआ था मेल्ट होने की वजह से, वो दोबारा क्या हो रहा है, फ्रीज हो रहा है। तो इसकी वजह से ये हमारे पास किस वजह से हो रहा है, क्योंकि हमारे पास उतने पोर्शन पे प्रेशर हमने डाला था। ये जो प्रोसेस होता है इसे हम बोलते हैं relegation, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। बस ये छोटा सा टॉपिक था जो मैं आपके साथ आज डिस्कस करने वाली थी। आई होप इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं समझने के लिए। SUBLIMATION क्या होता है, RELEGATION क्या होता है, VAPORISATION क्या है, छोटे छोटे टर्म्स हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जो मैंने इस टॉपिक इस आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया है। आई होप आपको ये समझ में आई होंगी। अगर नहीं समझ में आई मुझसे दोबारा पूछ सकते हैं। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Thanks for watching.